दोस्तो इस नुस्के नूं सिर्फ एक वार अपना लो माँस पेशियां दा दर्द पैरान जा फिर पिंडलियां दर्द अते सरीर दा दर्द बल्कुल ठीक हो जावेगा दोस्तो आज असी तुहां नुदसन वाले हां कि सरीर दे हर तरां दे दर्दनों तुसी केस्तरा क्रेलून उसके नल दूर कर सकते हो साब तो पहला तुहां नुदस दे हां कि मास पेशियां विच दर्द अते जकडन क्यों होंदी है एस तो पहला जे तुसी साड़ा फेस्बुक अते यूट्यूब चैनल सहत पंजाब हेल्थ सब्सक्राइब नहीं किता ता कर लो दोस्तो जिमें सरीर वीच हड़ियां दी कमजोरी जोड़ा वीच होनवाडा दर्द सरीर वीच कैल्शियम अते बिटामिन डी दी कमी दे कारण होनदा है जोदो भी साड़े सरीर दी मास पेशियां कमजोर हो जानदी हैं जा फिर सरीर वीच जरूरी मिनरल्स अते बिटामिन दी कमी हो जानदी है ता इस तरह दर्द होना शुरू हो जानदा है जेतोध आनू ए दर्द लगाता रहंद है ता इस दी मुख वजा सरीर वीच बलड फलो चंगीतर ना होन होन हूंद ना है स्रीर विच कैल्शियम, मैगनीशियम अते पोटेशियम दी कमी कदे न होन दियो। एनना दी कमी पूरी कारण ले केला, पालक, दोदनाल बनियां चीज़ां, कद्दू दे बीज, बदाम, अलसी, सूर्ज मुखी दे बीज अते तेल। ए चीज़ां अपनी डाइट चे जरूर शामिल करो, एस दे नालना रुजाना गोड़ दा सेवन जरूर करो, क्योंकि गोड़ विच कैल्शियम, पोटेशियम अते मैगनीशियम पर पूर मात्रा विच हुन्दा है। चलो होन तो हानू दासते हां ओक रेलू नुसके, जिनना नाल ए दर्द ठीक किता जा सकता है। दोस्तो रोटी ता हर कर विच बन दी है, पर रोटी नू एस तरी के नल बनाके खादा जावे, कि एसना साथे स्रीर दियां बहुत सार्यां बिमारियां ठीक हो जान। चलो होन तो हानू दासते हां एस नुसके बारे, एसले सानू तेन चीजां दी जरूरत पवेगी, चार जमच तेल, चार जमच अलसी, अते एक जमच मेथी दाना, साबतो पहला ए सार्यां चीजां ड्राई रोष्ट करलो, अते एक बांदडे बे विच राखलो, एस ता आटे विचे चार जमच पाउडर मिलाओ, फिर इस आटे दी रोटी बना के खाओ, ए रोटी हर कोई खा सकता है, इस नुसके दे नाल नल तो हानू रात नू, रुजान ना हल्दी वाला दोद जरूर पीना है, इस ना तो हाटियां मास पेशियां दर्द अते सरीर दा हर तर तो हानू दास दे हां एक तेल वारे, ए तेल सरीर दे दर्द नू बहुत जल्द दूर करेगा, दोस्तो ए नुसका बहुत पुराना है, अते पुराने समय तो इस्तमाल कीता जान दे है, इस दे लिए तो हानू चार चीजां दे जुरूर्ट पवेगी, सरों दा तेल, अते कपूर, ए तेल नू बनाऊन देली सब तो पहला ए चीजां चंगीतरा पीस लो, अते सरों दे तेल विच मिला के चंगीतरा गरम करो, अते तेल ठंडा होन ते, तेल नू शान के रख लो, फिर एस तेल दी दर्द वाली जगांते मसाज करो, तो हाटा दर्द बहुत जल ठीक होवेगा, दोस्तो एक वार इस तेल नू लगा के देखो, तो हाट नू बहुत ज़्यादा फाइदा मिलेगा, अमीद है ए नुसके तो हाटेली फाइदिमंद होन गे, वीडियो देखन ली तन वाद